Gadar two के सक्सेस के बाद sunny deol के सितारे बुलंदियों पर है। sunny deol ने उन स्टार्स में से हैं जो कम लेकिन दमदार बात करना पसंद करते हैं, इसीलिए वो बॉलीवुड पार्टी से भी दूर रहते हैं। वहीं अब sunny deol ने अपनी पर्सनल लाइफ को लेकर फैंस के साथ कई सारी बातें शेयर की है। उन्होंने ये भी बताया है कि इंडस्ट्री में उन्हें घमंडी का टैग आखिरकार क्यों मिला है। हाल ही में एक इंटरव्यू में बातचीत के दौरान sunny deol ने बताया कि मैं मॉर्निंग पर्सन हूँ, मुझे लोगों से मिलना जुलना काफी अच्छा लगता है। मैं जब भी बाहर निकलता हूँ अपने फैंस और दोस्तों से मिलता हूँ, ये बहुत ही अच्छा लगता है। मैं वो इंसान नहीं हूँ जो पार्टीज में जाए। ऐसा नहीं है कि मैंने अभी पार्टी वगैरह में जाना बंद कर दिया है, मैं हमेशा से ही ऐसा हूँ। मुझे पार्टीज में जाना नहीं पसंद है, इसलिए लोग मुझे घमंडी समझते हैं। पहले बहुत सारे लोग मेरे इस नेचर के लिए नापसंद करते थे, उन्हें लगता था कि मुझ में एटीट्यूड है, मैं ड्रिंक भी नहीं करता हूँ। पर धीरे धीरे लोगों ने मुझे जानना शुरू किया तो वो समझ गए कि मैं ऐसा ही हूँ, इसलिए उन्होंने मुझे पार्टीज में बुलाना बंद कर दिया है क्योंकि वो जानते हैं कि मैं नहीं आऊंगा। sunny deol कहते हैं कि उन्हें न सिर्फ बॉलीवुड पार्टीज बल्कि फिल्म रिलीज के दौरान होने वाले प्रमोशनल इवेंट्स भी नहीं पसंद है। इतना कहकर उन्होंने बता दिया कि लोग भले ही उन्हें घमंडी समझे, लेकिन असल में वो अपने काम से काम रखना जानते हैं। इसके अलावा sunny deol ने रणबीर कपूर और बॉबी देओल की फिल्म एनिमल पर भी बात की है। वो कहते हैं कि फिल्म के क्लाइमैक्स के दौरान वो सीट से उठ गए थे क्योंकि फिल्म में वो अपने भाई को मरता हुआ नहीं देख सके। वर्क फ्रंट की बात करें तो चर्चा है कि गदर टू की सक्सेस के बाद वो रामायण में हनुमान का रोल अदा कर सकते हैं। हालांकि इसमें कितनी सच्चाई है ये सिर्फ sunny deol ही बता सकते हैं। उम्मीद है कि सनी को लोगों का मन में जो डाउट है वो अब क्लियर हो गए हैं। तो दोस्तों, इसको लेकर क्या है आपकी राय, कमेंट सेक्शन में बताना बिल्कुल भी ना भूलें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।